Hello friends, myself doctor Mayur Saita and इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं एक important programme integrated disease surveillance project IDSP के बारे में। ये मिशन क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, ये किस तरीके से जो है ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ा, उसके Milestones, सर्विलेंस, सारा कुछ जानेंगे इस वीडियो के अंदर। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो IDSP प्रोग्राम का मेन मिशन ये है कि पूरे इंडिया के अंदर जो भी डिजीजेज स्प्रेड हो सकते हैं, जिसमें भी एपिडेमिक क्रिएट करने की कैपेसिटी जो है, ऐसे डिजीज़ का एक सर्विलेंस मैकेनिज्म जो है वो प्रॉपरली एस्टेब्लिश करना, जिसके कारण हम अर्ली वार्निंग सिग्नल्स जो है वो कैच कर पाए और इफेक्टिव पब्लिक हेल्थ एक्शंस जो है वो हम टाइमली इनिशिएट कर पाए, जिसके कारण डिजीज़ जो है वो उस एरिया से जो है वो आगे न बढ़ जाए। तो इसका स्ट्रक्चर क्या है? स्ट्रक्चर इसका जो है वो C S U, that is the central surveillance unit, जो कि national control for disease control जो यूनिट जो है दिल्ली के अंदर, उसके अंदर है, और वो जो कंट्रोल करेगा उसका डिसेंट्रलाइज्ड मैकेनिज्म है, वो स्टेट सर्विलेंस यूनिट को जो है वो कंट्रोल करेगा, जो कि टोटल 36 एस एस यूज़ है, वो कंट्रोल करेंगे डी एस यूज़ को, जो कि 670 डिस्ट्रिक्ट सर्विलेंस यूनिट्स है, और वो जो डेटा कलेक्ट करेंगे वो करेंगे P H Cs, C H Cs, hospital including government as well as private. जो मेन डेटा कलेक्ट होगा वो होगा मेनली यहाँ पे सबसे ग्रास रूट लेवल पे, जो कि रिपोर्ट होगा डिस्ट्रिक्ट को, डिस्ट्रिक्ट करेगा स्टेट को, और स्टेट जो है वो सेंटर को करेगा। और इस डेटा मैकेनिज्म का जो फ्लो जो है और जो भी गाइडलाइंस फॉलो अप जो है वो हर एक डिजीज़ के रिगार्डिंग जो है वो ग्रास रूट लेवल पे पहुंचेगा। तो जब ये IDSP जो है वो शुरू हुआ तो एक्चुअली वो IDSP नहीं था, तो उसके माइलस्टोन क्या है कि 1997 और 1980 के अंदर इसका नाम था national surveillance programme for communicable diseases. ऐसे जो भी इन्फेक्शियस डिजीजेज जो है जो इजीली कम्युनिकेट होते हैं उनका मॉनिटरिंग करने के लिए एन एस पी सी डी को इनिशिएट किया गया था। अगर आपको पूछे कि भाई एग्जैक्ट IDSP प्रोजेक्ट कब लॉन्च हुआ, तो वो है 2004 कि जब उसको जो है ऑफिशियली लॉन्च किया गया। और उस प्रोग्राम के अंतर्गत 2007 के अंदर एक वीकली रिपोर्टिंग जो है वो इंक्लूड की गई, और वीक जो है वो गिना जाता है मंडे टू संडे, यानी कि जो भी उस और हर एक वीक को जो है पूरे ईयर के अंदर एक नंबर दिया जाता है। हमको पता है 52 वीक्स होते हैं, तो जब जनवरी से शुरू होता है तो फर्स्ट वीक, सेकंड वीक उस हिसाब से, और हर एक पूरे वीक की रिपोर्टिंग जो है वो एक साथ एक दिन जो है वो करनी होती है, जो मोस्टली मंडे को या फिर अप टू वेडनेसडे तक वो रिपोर्टिंग कर देनी होती है। 2010 में थोड़े रिस्ट्रक्चरिंग किया गया, एंड सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग 2012 के अंदर इसको जो है पंचवर्षीय योजना, जो फाइव इयर्स प्लान जो है उसके अंदर इस डिजीज़ को जो है under the NRHM national rural health mission के अंदर लाया दिया गया। And the another most important, अब तक जब क्या हो रहा था कि जो भी रिपोर्टिंग थी वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट करके भेज रहा था। अब जो एंट्री जो है वो 2015 में ब्लॉक लेवल एंट्री, मतलब कि तालुका लेवल पे जो है इसकी डेटा एंट्री जो है वो होना शुरू हो गए, जो कि एक काफ़ा एक काफ़ी एक डिसेंट्रलाइज्ड मैकेनिज्म है। अब आपको होगा कि ये हर वीकली रिपोर्ट तो करना है, बट डेटा कलेक्शन होगा किस तरीके से, तो इसके लिए स्टैंडर्डाइज्ड प्रोसेस बनानी पड़ी, जिसके अंदर तीन फॉर्म लाए गए, S form, P form and L form. अब एस फॉर्मेट जो है वो एक सिंपल सिंड्रोमिक डायग्नोसिस है, जो basically paramedical staff, A N M, ASHA जो है वो रिपोर्ट करेंगे। और कोई एक क्लिनिकल पी फॉर्मेट जो है, जिसको एक प्रिज्यूम्टिव डायग्नोसिस बोलते हैं, जो पेशेंट की हिस्ट्री, क्लिनिकल एग्जामिनेशन से हमको पता चलता है कि ये डिजीज़ जो है इस एरिया में बढ़ रहा है, तो वो डिजीज़ का reporting medical practitioner in the form of P format करेंगे। और उसको कंफर्मेशन करने के लिए जब पेशेंट को लैब में भेजा तो लैब वाले उसको कंफर्म करके एल फॉर्मेट के अंदर जो है वो डेटा भेजेंगे। तो इस तरीके से तीन फॉर्मेट के अंदर डेटा जो है वो कलेक्ट किया जाएगा। एक सिंपल एग्जांपल से समझते हैं कि अगर किसी जगह पे टाइफॉइड का आउटब्रेक हुआ है तो बेसिकली एस फॉर्मेट में डेटा जाएगा, भाई इस एरिया में फीवर के केसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब ऐसे पेशेंट जब क्लिनिशियन के पास जा रहे हैं तो उसकी टिपिकल पैटर्न है कि उसके चमड़ी पे रैशेस है, एब्डोमिनल पेन है और फीवर जो है वो बढ़ते जाना वाला स्टेप लेडर फीवर है, तो वो डायग्नोसिस के अंदर पी फॉर्मेट के अंदर एंट्रिक फीवर भरेंगे, वो हो जाएगा पी फॉर्मेट। और वो जब भेजेंगे लेबोरेटरी में उसकी विडाल टेस्ट होगी, कंफर्म होगा कि भाई ये एंट्रिक फीवर ही है, तो डेटा जाएगा एल फॉर्मेट के अंदर कि भाई हाँ enteric fever is there, typhoid जो है वो वहाँ पे केसेस बढ़ रहे हैं। तो इस तरीके से एक सिंपल फीवर, उसके ऊपर प्रिजुम्पटिव और फिर लैब कंफर्मेशन मिलने से वो डिजीज़ का जो है वो सर्विलेंस मैकेनिज्म जो है वो प्रॉपर होता है। और इस एस फॉर्मेट के अंदर सिंड्रोमिक के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो इसमें fever, cough, acute flaccid paralysis, diarrhoea, jaundice या फिर ऐसी कोई भी चीज़ के जिसके कारण कोई पर्सन का जो है अनयूजुअल डेथ हो गया, वो एस फॉर्मेट के अंदर जाएगा। अब आपको होगा कि पी फॉर्मेट के अंदर क्या-क्या भेज सकते हैं, तो IDSP के अंदर टोटल 22 चीज़ें हैं। उस 22 चीज़ें के अंदर जो है diarrhoea, dysentery, viral hepatitis, enteric fever, malaria, dengue, chikungunya, meningitis, diphtheria, measles, pertussis, chicken pox, fever of unknown origin, pneumonia, flaccid paralysis, dog bite very important, snake bite, ये सारी चीज़ें। और ऐसा कोई भी उस वो 21 जो है उसमें इन्वॉल्व नहीं है और आपको लगता है क्लिनिकल प्रैक्टिशनर को कि ये डिजीज़ जो है वो स्प्रेड हो सकता है। तो you can send in the twenty two column जो उसका फॉर्म आता है उसके अंदर 22 के नंबर के अंदर आप एक अलग भी जो है डिजीज़ जो है या ऐसा प्रिज्यूमटिव डायग्नोसिस डाल के भेज सकते हो। जबकि एल फॉर्म के अंदर टोटल जो है वो 12 चीज़ें आती है। इस 22 चीज़ों में से जो भी आपको कंफर्म हुआ है डेंगू, चिकनगुनिया, टाइफॉइड फीवर या एंट्रिक फीवर, डिफ्थेरिया, मलेरिया, लेप्टोस्पायरोसिस, तो ये सारी चीज़ें जो है वो लेबोरेटरी जो कंफर्म्ड होती है वो एल फॉर्मेट के अंदर जो है वो जाएगी। तो इस तरीके से एक डेटा, एक सर्वेलेंस मैकेनिज्म जो है जो कि उस एरिया के अंदर जो है वो जाएगा स्टेट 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 के बाद जो है वो सेंटर के पास, और हर एक वीकली जो है उसका रिपोर्ट जो है एज अ मैप के साथ जो है वो पब्लिश होता है उसकी साइट के ऊपर, और उस साइट पे से आप डाउनलोड करके रिपोर्ट भी जो है वो देख सकते हो, जिसके अंदर जो है हर एक वीक के अंदर कौन सा डिजीज़ जो है किस एरिया के अंदर इंक्रीज़ हुआ था वो हमको पता लग सकता है। सो आई होप कि आप सबको जो है वो IDSP प्रोग्राम के बारे में अच्छे से पता चल चुका होगा। Thanks for listening.